महापुरुष में जीत के इच्छा नहीं होती, इसलिए आलोचना करने वाले आलोचना करकर के ठक जाते हैं, पर महापुरुषों को अरा नहीं सकते हैं, क्योंकि जीत के इच्छा ही नहीं है भगवत गीता में एक श्लोक आता है, बड़ा ही सुन्दर श्लोक आता है त्यक्तवा कर्म फला संगा नित्यत्रुप्तो निराश्रया नित्यत्रुप्त हैं और उनकी त्रुप्ती जो है वो संसार के आश्रय से रहित है सद्गुरु का आनंद, सद्गुरु का सुख बाहर के आश्रय से रहित है जबकि पूरी दुनिया में लोगों का सुख संसार के आश्रय से ही होता है और गुरु का सुख संसार के आश्रय से नहीं है और ऐसे गुरू की भक्ती जो सादक करेगा उसको भी संसार के आश्रित जो सुख है उसकी गुलामी नहीं रहेगी छूटे की जितने अंश में गुरू के प्रती भक्ती होगी उतना वो लाभान भी तोता जाएगा तो सादरन व्यक्ती की मस्ती सकारण होती है घर में बेटा हुआ किसी की शादी है यहां रुपयों का फायदा हो गया तो खुश होते हैं ना माने बाहर से आया सुख यही हुआ और जहां बाहर से आया सुख वहां ज़्यादा देर नहीं लगती क्योंकि बाहर से आया सुख दुख बन जाता है क्योंकि जिसका सुख संसार आश्रित है उसका सुख ज़्यादा टिकता नहीं और जिसका सुख संसार आश्रित नहीं है उसका सुख मिटता नहीं है तो गुरुदेव के ज्ञान की यही महिमा है राम राज्य नहों पाया राम वनवास हो गया राम जी मुस्कराते हुए आनंदित उलसित होकर गुरु के चरणों में बार-बार हर्शित होकर प्रणाम करते हैं और फिर वहां से निकलते हैं यह ज्ञान का प्रभाव है हवा के जोके से पत्ता हिला परन्तु जादा दिर उस स्थिती में नहीं रह पाता है क्योंकि जिस कारण हिला था वो हवा तो चली गई आगे नदी में लहर उठी हवा के कारण फिर शान्त हो गई ऐसे ही संसार में क्षण भंगुरता है और क्षण भंगुरता से आया हुआ सुख भी क्षण भंगुर होता है ज्यादा टिकता नहीं है पर गुरू की भक्ती के द्वारा गुरू के ज्यान के द्वारा जो सुख मिलता है वो क्षण भंगुर नहीं है क्योंकि ब्रह्म शाश्वत है वो क्षण भंगुर नहीं है और ब्रह्म को पाई हुए गुरू भी वो ब्रह्म ही है तो उनके सुम्रण से जो सुख मिलेगा वो क्षण भंगुर नहीं होगा संसार में वस्तु व्यक्ति की दास्ता से जो सुख मिलेगा वो ख्षन भंगुर होगा और ब्रह्म स्वरुप गुरु के सुम्रण से और ज्यान से जो सुख मिलेगा वो ख्षन भंगुर नहीं होगा क्योंकि ब्रह्म शाश्वत है तो उस साधक को शाश्वत सुख ही मिलेगा तो गीता में ये वच्छन है कि नित्यत्रुप्तो निराश रहा सद्गुरु नित्यत्रुप्त है और किसी के आश्रे रहित जैसे बोलते हैं सर्दी आगई कई बार नहीं बोलते हैं अच्छा खाना मिला आज तो मज़ा आ गया अब तो नहीं है न खा लिया अब क्या स्वादिष्ट वस्तु जब तक जीब पर उसका स्वाद ले रहे हैं तो मज़ा आया पेट में जाने पर तो वजन ही बड़ा और जितना ज़्यादा खाएगा आदमी उतना ज़्यादा नींद की इच्छा होगी क्योंकि शक्ती गई खाने को पचाने में तो सो जाएगा अब देखो कोई आदमी चार गंटे सोता है तो उसको छे गंटे सोने वाला तामसी लगता है पर यह गलत है हो सकता है वो आदमी विचारा मेंनत जादा करता है उसले उसको नींद जादा चाहिए यह भी हो सकता है और चार गंटे सोने वाला मैनत कम करता है उसलिए उसको कम नींद की जरुवत पड़ी वो उठ गया तो उसका मतलब यह नहीं हुआ कि घर पे कोई 6 गंटे सोता है तो तामसी है अब मा है विचारी उमर हो गई तो उसको नींद कम आती है बेटा दुकान पे जाता है नौकरी करता है उसको नींद जादा आती है अब मा चार बज़े उठके माला करने बैट गई और बेटे को मानती तामसी है देर तक सोया रहता च्छे बजे उठता है, शाथ बजे उठता है, आलसी है, वो विचारा मेनत करता है, इसलिए उसको नीन ज्यादा जरूरी लगती है, इसलिए उसको फिर तामसी नम आना जाए, उसको युक्ति से समझाय जाए कि बेटे साथ बजे नहीं, एक गंटा पहले उठ चाओ, दस माल का जब वो व्यक्ति के भाग्य को चमकाता है, उसकी भक्ति बढ़ाता है, उसके सुख को संसार के आश्रित नहीं रहने देता, इस प्रकार उसको प्यार से भी तो का जा सकता है, ज्यानी गुरू का सुख संसार के आश्रित नहीं है, उनका आनंद संसार के आश्रे से नहीं है वे नित्यत्रुपत हैं उन गुरू का दिया मंत्र तुła बेटा तो तू भी नित्यत्रुपत और कि संसार के आश्रित से जो सुख मिलता है उसकी इच्छह से तू मुक्त सब अच्छें कणकण में है जाकी भगवान की किसी ज्यान वाली आख ने पैचान की तो जिसके जीवन में गुरु है गुरु का ज्यान है और गुरु के ज्यान में जिसकी महत्व बुद्धी है वो वीर विवे की सादक नित्य तुरुप्त रहता हुआ दूसरों को भी तुरुप्त रखने की ही बात सोचेगा करेगा महत्मा बुद्ध के पास एक युवक आया और कहा कि उपदेश दीजिए बुद्ध ने पूछा मैं जो उपदेश दूँ जो अच्छी बात बताओं वो तुम आज करोगे कि कल करोगे वो बोला कि आज तो नहीं कर पाओंगा आप मुझे सुना दीजी अच्छी बातें फिर देख लूगा बुद्धने का जब अच्छी बातें आच्छन में लाने का तेरा मन हो बुले नहीं मैं कल से कर लूँ मैं कल आजा ना वो बुला नहीं आप उपदेश दें कभी तो काम आएगा बुद्धने कहा कि देख मैं एक गाउं से गुजर रहा था तो गाउं में किसी घर में आग लगी थी घर वाले भाग रहे थे तो मैंने घर वालों को कहा कि आज क्यूं भागते हो कल भाग लेना क्या जल्दी है क्यूं भाग रहे हो कल भागना तो घर वाले बोलने लगे कि माराज पागल हो गए हो क्या घर में आग लगी हो बोलते हो कल भागना मर जाएंगे उसका क्या उनको तो आग दिखी इसलिए भागे पर लोगों को आग दिखती नहीं अंदर कामना और वासना की आग भी आग ही है इच्छाओं की लप्टें आदमी को दिखती नहीं है उसको लगता है कि बस ये पूरी हो जाएगी दो मजह आजाएगा पर जो साधक बनते हैं सत्संग सुनते हैं गुरु से दिख्षा लेकर जब करते हैं उनको वो लप्टें दिखती है और उनको छोड़कर वो पहुंच जाते हैं सत्संग में और गुरुदेव जो कहते हैं वैसा करते हैं आप लोग करते हैं जब भी करते हैं प्राणायाम भी करते हैं, पवित्र जीवन जीते हैं, सेवा के काम अपने अपने इलाकों में करते हैं, पर जिनको वो लप्टें दिखाई नहीं देती, वो पड़े रहते हैं, अंदरी जलते रहते हैं। तो भगवान उन बक्तों को देखकर खुश होते हैं, जैसे विदुर जी की प्रेणा पाकर पांडव लाक्षाग्र से निकल गए, ऐसे शरीर रुपी लाक्षाग्र जले उसके पहले जो गुरु का ज्यान सुनकर इससे उंचे उठते हैं, उन पर इश्वर गुरु राजी हो कहो कि वो सुख दुख का ही दूसरा नाम है, और वो साधक नहीं चाहता, जैसे उद्दव जी ने क्रश्न भगवान को पूछा कि दुख क्या है, भगवान ने कहा कि संसार के एक शन भंगुर भोगों को भोगने से जो शनिक सुख होता है, उसकी इच्छा का नाम ही दुख है, सुमिरन से सुख होता है, सुमिरन से दुख जाए, कहे कबीर सुमिरन की ये सदगुरु माही समा है, तो जिस सुमिरन से दुख मिट जाए, वो युक्ती गुरुदेव हम सब को सिखाते हैं, जो त्याज्य है, वो विराज्य न बने, वो त्याज्य ही रहे, ताकि कल्या हो